गुड आफ्टरनून बच्चों, आज हम पढ़ेंगे सेकंड में क्लासरूम एंड स्टेशनरी। यानी बच्चों, ये हमारी क्लास है जहाँ पे हम बच्चे और टीचर्स होते हैं, तो और वहाँ पे क्या-क्या स्टेशनरी होती है उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप देखोगे कि कोरोना वायरस की वजह से हम स्कूल मिस कर रहे हैं, तो चलो आज हम देखते हैं कि इसमें हम आपको मिस नहीं करेंगे और आप मुझे मिस नहीं करोगे। तो ये देखो, ये हमारा ब्लैक बोर्ड है जिस पे हम लिखते हैं। मैम कुछ भी अगर लिखती है, एक्सप्लेन करती है, तो वो किस पे लिखती है? ब्लैक बोर्ड पे। तो ये आपकी मैम है जिसको हम टीचर कहते हैं। ये स्टूडेंट्स हैं जो क्लास में बच्चे होते हैं, पढ़ने वाले बच्चे जो होते हैं उनको हम स्टूडेंट्स बोलते हैं। ये स्टूडेंट्स हैं। ये क्या है? चेयर, जिस पे मैम बैठती है। अगर यहाँ पे कुछ लिख रही है मैम तो इसके हाथ में क्या है? मार्कर है। और अगर कुछ लिखते लिखते वो गलत लिख लिया है उसने तो उसको रब करना है, तो वो किससे करेगी? डस्टर से। तो ये मैम के आगे बुक रखी हुई है। तो जहाँ पे बच्चे बैठे हैं इस प्लेस को हम बोलते हैं क्लासरूम। तो यहाँ पे ये किस पे बैठे हैं? टेबल बेंच पे। तो ये स्टूडेंट्स हैं, ये हो गए हमारे स्टूडेंट्स। जैसे आप हो, बहुत सारे बच्चे हैं, ये क्लास में बैठे हैं, तो हम इनको बोलेंगे स्टूडेंट्स। तो और किस पे बैठ-, बैठे हैं ये? टेबल बेंच पे। अब हम जब पढ़ते हैं तो हमें क्या-क्या मटेरियल यूज़ करना होता है, वहाँ क्या-क्या हमें चाहिए। जो कॉपी पे आप लिखते हो तो वो किससे लिखते हो आप? पेंसिल से। तो ये हमारी पेंसिल्स रखी हुई हैं। अगर लिखते लिखते कुछ गलत हो गया है, कुछ मिस्टेक आपसे हो गई है, तो वो आप इरेजर से उसको रब करोगे और फिर दोबारा से लिखोगे। तो हम इसको क्या कहते हैं? इरेजर। ये हमारा ग्लोब है जिस पे हम बहुत सारे कंट्रीज को देख सकते हैं। ये इंक पॉट है, इंक कंटेनर भी कह सकते हैं हम इसे। इसमें इंक रखते हैं और फिर हम लिखना शुरू करते हैं। तो अब हम आगे चलते हैं। ये हमारा है क्लिप बोर्ड। क्या है? Clip board. तो जब पेपर्स वगैरह आपके एग्जाम्स होते हैं तो आप इसमें पेपर को रखते हो और आराम से लिखने लग जाते हो। तो ये आपको याद रहा ना, ये क्या है? इसके, अ, इसे हम कहते हैं क्लिप बोर्ड। ये हमारा है शार्पनर। जब पेंसिल को तेज़ करना होता है या पेंसिल टूट जाती है तो इससे हम शार्पनर से उसे तेज़ करते हैं।
ये कॉपी है, ये पेन है और ये हमारे कलर्स हैं, क्रेयॉन कलर्स, डिफरेंट टाइप्स के, डिफरेंट कलर्स के ये हमारे कलर्स हैं, जिससे हम यूज़ करते हैं जब हमें कोई ड्राइंग वगैरह बनानी होती है तो उसमें हम ये क्रेयॉन कलर्स यूज़ करते हैं। तो ये हमारा पेंसिल केस है, इसमें हम पेंसिल्स वगैरह रखते हैं, यानी एक पाउच जैसा होता है। ये है स्टेपलर, जिससे हम पेपर को स्टेप करते हैं, बंद करते हैं। और ये होगी हमारी स्केल। जब आपको कुछ मेजरमेंट लेना होता है तो आप इससे स्केल से ही मेजर करते हो। तो ये बच्चों आप समझ चुके होंगे कि ये ये चीज़ें जो हैं ये हमारे पास होती हैं जब हम क्लासरूम में पढ़ने के लिए इंटर करते हैं। तो आज का इतना ही, ओके बाय।